नमस्कार, darsh news देख रहे हैं आप, मैं प्रीति दयाल आपके साथ। यूएई यानी कि संयुक्त अरब अमीरात की राजधानी अबू धाबी अपने आप में बेहद ही खास है। अबू धाबी में कई ऐसी चीजें हैं जो दुनिया भर में मशहूर हैं और दुनिया की खासम खास चीजों में शुमार हैं। इसी फहरिस्त में अब एक और नाम जुड़ गया है। दरअसल अबू धाबी को उसका पहला हिंदू मंदिर मिल गया है। भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 14 फरवरी को मंदिर का उद्घाटन किया। यूएई सरकार ने अबू धाबी में मंदिर बनाने के लिए 20,000 वर्ग मीटर जमीन दी थी। यूएई सरकार ने साल 2015 में उस वक्त ऐलान किया था कि जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दो दिवसीय दौरे पर वहां गए थे। लेकिन क्या आपको पता है कि यही शहर दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी मस्जिद के लिए भी जाना जाता है? जी हां, आपको बता दें कि दुनिया की सबसे बड़ी मस्जिदों में शुमार शेख जायद ग्रैंड मस्जिद के लिए भी अबू धाबी माना जाता है, जो अपनी खूबसूरती और कारीगरी के लिए दुनिया भर में मशहूर है। शेख जायद ग्रैंड मस्जिद यूएई की सबसे बड़ी और दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी मस्जिद है। सफेद रंग की ये शानदार मस्जिद कारीगरी का बेजोड़ नमूना है और इसमें इस्तेमाल की गई कई चीजें दुनिया की नायाब चीजों में से एक है। तो आइए जानते हैं कि शेख जायद ग्रैंड मस्जिद से जुड़ी कुछ खास और दिलचस्प बातें। तो दर्शकों, हम आपको बता दें कि शेख जायद ग्रैंड मस्जिद संयुक्त अरब अमीरात की राजधानी अबू धाबी में मौजूद है। ये यूएई की सबसे बड़ी और दुनिया की सबसे तीसरी बड़ी मस्जिद है। दुनिया की दो सबसे बड़ी मस्जिद सऊदी अरब के मक्का और मदीना में मौजूद है। इनके बाद शेख जायद ग्रैंड मस्जिद का नाम आता है। ये मस्जिद 12 हेक्टेयर यानी कि 30 एकड़ से भी अधिक क्षेत्र में फैली हुई है। जानकारी के मुताबिक इस मस्जिद में एक समय में सबसे ज्यादा यानी कि इकतालीस हजार लोग नमाज पढ़ सकते हैं। इसके बड़े हॉल में एक साथ दस हजार लोग नमाज पढ़ सकते हैं। इसके अलावा दो छोटे हॉल हैं जिनमें हर एक हॉल में 1500 लोग नमाज पढ़ सकते हैं। इनमें से एक हॉल महिलाओं के लिए है। इसमें बेरासी गुंबद है। सबसे बड़ा गुंबद मेन हॉल पर बना हुआ है।
शेख जायद ग्रैंड मस्जिद मुगल, मुरिश, ऑटोमन और फारसी आर्किटेक्चर का मिला-जुला रूप है, जो इस्लामिक आर्ट का एक बड़ा ही नायाब नमूना है। इसमें परंपरा और आधुनिकता का जबरदस्त मेल-जोल देखने के लिए मिलता है। ये मस्जिद इतिहास को समेटे हुए भविष्य के लिए एक मिसाल है, यानी यहाँ पुराने जमाने की छाप और भविष्य में इस्तेमाल होने वाली टेक्नोलॉजी का संगम भी मिलेगा। बता दें कि शेख जायद ग्रैंड मस्जिद अपने खूबसूरत डिजाइन और उसमें इस्तेमाल की गई चीज़ों के लिए जानी जाती है। इसमें दुनिया की सबसे बड़े संगमरमर के मोज़ेक फर्श से लेकर सोने की पत्ती वाले चमकदार गुंबद हैं। मस्जिद को बनाने के लिए दुनिया भर के कई देशों से खास सामग्रियों को मंगवाया गया था। डिजाइनरों ने न्यूजीलैंड, मोरक्को, मिस्र, तुर्की, Greece, Pakistan, Italy, Germany, Austria, चीन और भारत जैसे देशों की अलग-अलग चीजें इसमें इस्तेमाल की है। वहीं इन सब में सबसे खास है इस मस्जिद में लगा झूमर, जो कि अपने आप में एक खास अहमियत रखता है। ये जर्मन फॉस्टिक द्वारा डिजाइन किए गए हैं। ये उल्टे लटके हुए पाम के पेड़ की तरह है, जो यूएई की जीविका और समृद्धि का प्रतीक है। स्टेनलेस स्टील के झूमर 24 कैरेट सोने की प्लेट और स्वारोस्की क्रिस्टल से सजाए गए हैं, जिसे लगभग 40 मिलियन पीस हरे, लाल और पीले रंग की क्रिस्टल बॉल से बनाया गया है। मस्जिद में खास तरह का लाइटिंग सिस्टम है, जो चांद की रोशनी से तालमेल बिठाता है। मस्जिद में 360 डिग्री लाइटिंग स्कीम है। ये लाइट्स चांद की रोशनी के मुताबिक हर दूसरी शाम को बदलती हैं। चौदहवीं की चांद की खास अहमियत है और इस दिन यानी कि पूर्णिमा पर मस्जिद गहरे नीले रंग की नजर आती है। ऐसा लगता है जैसे चांद ही जमीन पर उतर आया हो। वहीं यहाँ का कालीन भी बेहद खास है। कहा जाता है कि इस कालीन को हाथों से बनाया गया है और यह दुनिया का सबसे बड़ा कालीन है, जिसे डिजाइन करने में आठ महीने का वक्त लगा और एक साल में बनकर तैयार हुआ। इस कालीन को 1200 लोगों ने मिलकर तैयार किया। ये सत्तावन सौ मीटर लंबा है। ये मस्जिद के मेन हॉल में बिछाया गया है, यानी मस्जिद में नमाज पढ़ने पर इसकी खासियत को महसूस किया जा सकता है। वहीं इस मस्जिद को बनाने में 11 साल का वक्त लगा। साल उन्नीस में इसे बनाने का काम शुरू किया गया और दिसंबर 2007 में इसका उद्घाटन किया गया था। इसे पूरा करने में 3000 से ज्यादा मजदूरों ने काम किया और 38 कॉन्ट्रैक्टर शामिल हुए। इसका निर्माण संयुक्त अरब अमीरात के दिवंगत राष्ट्रपति शेख जायद बिन सुल्तान अल नहयान द्वारा शुरू की गई थी। 2004 में शेख जायद की मृत्यु हो गई और उन्हें मस्जिद के प्रांगण में ही दफनाया गया। तो इस तरह से कुल मिलाकर देखा जाए तो यह मस्जिद अपने आप में बेहद ही खास है। तो फिलहाल के लिए इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जल्द सब्सक्राइब कर दें। इसके साथ ही अगर ये वीडियो Facebook के माध्यम से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें।